अधरनिय भगवान राहुल कांदी साहिव चाहे जितनी चिल्ला चोट मचाएं लेकिन मोदी साहिव के शाषन काल में वेल्ट क्रियेट होती है आप स्वयम देख लीजिए जैन टेकनलोजी पिछले पांच वर्षों में इस कंपनी का शेयर 26 गुना हो गया है और इसके बावजूद नुवामा की रिपोर्ट आई है जिसमें कहा जा रहा है कि जैन टेकनलोजी का शेयर अभी 70 फीजिदी और चड़ सकता है तो कारण उसका यह है कि जैन टेकनलोजी का जो प्रड़क्ट है जो स्युमिलेटर से जैन टेकनलोजी बनाता है वो बड़े कमाल के हैं दरसल पहले केवल हवाई जहाज के स्युमिलेटर हुआ करते थे लेकिन आज की डेट में स्युमिलेटर हर चीज का है बंदूख चलान अनुफ़ब ने इसे सिद्ध किया है कि युद्ध के मैदान में जितनी शक्ती हाधियारों की होती है उससे कई गुना महत होता है ट्रेंड मैंपावर का तो भारतिय सेन्वलों को ट्रेनिंग देने में सहयोग प्रदान करने वाले प्रोडक्ट्स बनाती है जैन टेकनलोजी बहुत जरूरी है देखिए इसके जब प्रोडक्ट बिखते हैं तो अख़वारों में ख़वर नहीं जबती लेकिन इसी के प्रोडक्ट इसी कंपनी के प्रोडक्ट समस्चत करते हैं कि भवश्य में आने वाले युद्ध को हम जीते हैं और ना सिर्फ स्युमलेटर बलकि ये कंपनी एंटी ड्रोंस सिस्टम भी बनाती है ड्रोंस के खिलाफ ये सिस्टम बड़े कारकर हैं यही कारण है कि Zen Technology का शेर बढ़ रहा है रेवेन्यू में भी इदाफा है प्रोफिट भी कमाल कर गया तो Zen Technology अभी Consolidate हो रहा है जैसे ही इसके चार्ट पर मजबूती के सं केत मिलेंगे निश्चित रूप से मैं अपने क्लाइंट को रिक्मेंडेशन देंगा डिफेंस स्टॉक्स वैसे नॉर्मली अभी सब गिर रहे हैं तो जल्दी ही उन्हें खरीदारी के मौके बनेंगे उन्हें बनाने के लिए यदि आपको मेरी रिक्मेंडेशन चाहिए तो अपनी सेवाकाई का उपसर मुझे जरूर दें इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट वन जाईएगा स्रीमंत